नमस्कार फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मैं Arundhati और आप देख रहे हैं Gardening with Arundhati. देखिए दोस्तों, ये जो सामने जो प्लांट दिख रहा है आपको, ये है गुड़हल का मिनिएचर वैरायटी का प्लांट है। और ये देखिए, मैंने इसको कटिंग से ही ग्रो किया है और ये तीन महीने का रिजल्ट है। तीन महीने पहले ही मैंने इसको एक छोटे से कटिंग से लगाया था, बस इतना सा ही कटिंग लिया था। यहाँ देखिए, ये वाला कटिंग को लगाकर मैंने रख दिया था और इसमें अभी कलियाँ भी हैं, चार कली है। यहाँ पर एक छोटा सा है, उससे बड़ा, और ये तीन, तो चार कलियाँ हैं अभी इनमें और एक फ्लावर खिल चुका है। और ये प्लांट मुझे बहुत ही प्यारा लगता है, छोटे-छोटे फूल होते हैं और बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो इसको मैंने आज, अ, ले ली है, अ, Repoting करने के लिए। तो इसके लिए मैंने एक पुराना वाला पॉट लिया है, प्लास्टिक सॉरी, अ, मिट्टी का पॉट है, मिट्टी का गमला है, दस इंच का गमला है। तो इसी में मैं आज इसको लगाऊंगी। ठिकरी देकर मैंने ड्रेनेज होल को कवर कर लिया है। पुरानी मिट्टी ही ले रही हूँ। ये देखिए, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो ये पानी, आ, मतलब ये, आ, मिट्टी हमेशा गीला ही है अभी, तो सुखाने का टाइम ही नहीं मिल रहा है अभी। और इसमें मैं थोड़ी सी मिलाऊंगी। पहले तो मैं ये जो नीचे जो रहेंगे, आ, मिट्टी, इसको मैं पहले डाल लेती हूँ और इसके बाद इस मिट्टी में मैं डाल दूंगी। ये देखिए, ये है टी लीफ कंपोस्ट है। ये देखिए, टी लीफ कंपोस्ट है, मैंने इसको घर में ही तैयार किया है, आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, टी लीफ कंपोस्ट बहुत अच्छा होता है गुड़हल के प्लांट के लिए और रोज़ प्लांट के लिए। इसमें ये प्लांट में अप्लाई करने से बहुत ज़्यादा ब्लूमिंग होती है प्लांट्स में। तो पहले तो मैं इसको ले लेती हूँ। ये देखिए, और ली है थोड़ी सी फिटकरी और थोड़ी सी मैंने ली है फंगीसाइड। और यहाँ पर देखिए, एक मुट्ठी के बराबर मैंने ली है, आ, नीम खली। बस इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा स्प्रेड कर देना है, मिला लेना है। और थोड़ी सी भी मिट्टी हम अप्लाई कर सकते हैं इसको मिलाने के लिए, क्योंकि ये नीचे ही रहेगा। ये, जो खाद है ये बिल्कुल नीचे ही रहेगा। ऊपर से हम जब पानी देंगे तो ये धीरे-धीरे डिकम्पोज होके मिट्टी, मिट्टी में मिलता रहेगा और प्लांट्स को मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो प्लांट है अभी मैं इनको निकाल लेती हूँ। एक हाथ से तो नहीं हो पाएगा, पहले थोड़े से मैं इसको निकाल लेती हूँ, आपसे मिलती हूँ। ये देखिए दोस्तों, प्लांट को मैंने निकाल लिया है और रूट बाउंडिंग बहुत बढ़िया है। और इसकी मिट्टी को मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, थोड़ी से ऊपर से और साइड से इस तरह से निकाल दूंगी ताकि ये जो, अ, रूट्स हैं फिर जो मिट्टी में, अ, नए मिट्टी में लगेंगे तो वो फिर पहले अपना जड़ पकड़ लेगा। इस तरह से देखिए, बिल्कुल मिडिल में रखना है और ऊपर का जो मिट्टी है उसको भी थोड़ा सा हटा देना है, क्योंकि ये दोस्तों देखिए मिट्टी बहुत ही बढ़िया है। तो गार्डन का, मेरे गार्डन का ही मिट्टी है तो कोई घबराने की बात नहीं है। अगर चिकनी मिट्टी होती, हम खरीद कर जब लाते हैं प्लांट को, तब हम आ, मिट्टी को हटा देते हैं, थोड़ी थोड़ी मिट्टी हटा देते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी मैं इनमें और थोड़ी सी मिट्टी डाल देती हूँ। और इस मिट्टी में पहले से ही कोकोपीट ऐड हुआ है और रिवर सैंड भी इसमें ऐड हुआ है, तो कोई बात नहीं। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसको थोड़ा-थोड़ा प्रेस कर लिया है ताकि इसमें एयर पॉकेट ना रहे। और इस मिट्टी में अभी मैं देख रही हूँ अर्थवर्म भी हैं, छोटे-छोटे से अर्थवर्म होते हैं। तो ये अर्थवर्म जो होते हैं ये प्लांट्स के लिए बहुत बढ़िया होते हैं, मिट्टी को भुरभुरा बनाए रखने में मदद करते हैं। तो अर्थवर्म अगर कहीं से आपको मिलता है तो भी आप इसको लाकर अपने गमले में ज़रूर छोड़ें ताकि ये मिट्टी को भुरभुरा बनाता रहे और मिट्टी बहुत हल्की बने रहे। ये देखिए दोस्तों, ये प्लांट अभी लग गया है। और ये वाला प्लांट जो है गुड़हल का, ये सन लविंग प्लांट होता है, तो इसको हमें इस तरह की जगह पर सेट करना है, रखना है जहाँ पर दिन का छः घंटे का धूप तो इसको मिले मिले ही मिले, तो ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे। तो दोस्तों अभी मैंने खाद दे दी है और मिट्टी गिली है, अभी मैं पानी इनमें नहीं दूंगी क्योंकि मिट्टी बहुत ज़्यादा गिली है और जो पॉली बैग में था वो भी गिली था, गिला था मिट्टी। तो अभी मैं इनमें पानी नहीं दे रही हूँ क्योंकि अभी देखिए बारिश भी शायद हो जाएगी, बारिश भी, तो अभी मैं इनमें पानी नहीं दे रही हूँ। और इस तरह से अगर प्लांट को हम रखते हैं, केयर करते हैं, तो ये प्लांट बहुत बढ़िया से ग्रो करेंगे। और ये जो वैरायटी है इनमें बहुत ज़्यादा ब्लूमिंग होती है, इनकी थोड़ी-थोड़ी पिंचिंग करते रहेंगे, हार्ड सॉफ्ट प्रूनिंग करते रहेंगे तो बढ़िया बढ़िया से इनमें ब्लूमिंग होती रहेगी। और हम इसे फिर बीस पच्चीस दिन के बाद ही कोई खाद देंगे, नहीं तो इसको ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, इसमें डीएपी के ऐड करना मैं भूल गई हूँ। डीएपी इसको मैं दे दूँगी सात दिन के बाद मैं इनमें डीएपी दूंगी, क्योंकि अभी बहुत सारे खाद दिए हैं तो अभी खाद और देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमें एक बार में सारे खाद, सारे वैरायटी के फूड हजम नहीं होते, इस तरह से प्लांट्स को भी सारे वैरायटी के जो न्यूट्रिशन एक साथ अगर दे देंगे तो वो फिर एक्सेप्ट नहीं करता है, तो इसलिए मैं अभी नहीं दे रही हूँ। और डीएपी केमिकल फर्टिलाइज़र होता है तो मैं इसको सात दिन के बाद ही इनमें अप्लाई करूँगी। तो दोस्तों यही था कि छोटा सा वीडियो Hibiscus plant के बारे में। तो आप बताइएगा कैसे लगा, और अगर आपके पास ये वाला प्लांट नहीं है तो आप इसको ज़रूर लाइए और देखें ये बहुत बढ़िया ब्लूमिंग होता है, तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा ये प्लांट को लगाकर। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जगन्नाथ। Stay connected.